दोस्तों, आपने किसी गरीब व्यक्ती को अमीर बनते देखा या सुना होगा, और इसके साथ ही अमीर व्यक्ती को गरीब बनते हुए देखा या सुना होगा, लेकिन आपने ऐसा व्यक्ती को देखा है या सुना है, जो कहता है कि मेरे पास एक भी रुपया नहीं है, लेकिन पांच हजार करोड के घर में रहता है और उसके घर का एक साल का इलेक्ट्रिक बिल साथ लखाता है। आखिर वह कौन है? तो वह है। भारत के सबसे अमीर व्यक्ति मुकेश अम्बानी के छोटे भाई अनिल अम्बानी। आप उनके बारे में यह जानते होंगे कि कैसे वह अमीर से गरीब। सौरी बहुत अमीर से अमीर कैसे बने। क्योंकि आज भी उनके पास कई हजार करोड की संपत्ति है। आखिर कैसे? तो इसके लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रिलाइंस इंडस्ट्री के मालिक धीरू भाई अमबानी के दो बेटे बड़े भाई का नाम है मुकेश अमबानी और छोटे भाई का नाम है अनिल अमबानी। जब इन दोनों ने रिलाइंस इंडस्ट्री को चलाना स्टार्ट किया तब इन दोनों में बंती नहीं थी क्यो उनकी माँ कोकिला बेन अंबानी ने 2005 में दोनों भाईयों के बीच संपत्ति का बंटवारा कर दिया। फिर दोनों अपने अपने रास्ते चलने लगे और अपने तरीके से बिजनस को आगे बाढ़ने लगे। और एक वक्त ऐसा था कि अनिल अंबानी मुकेश अंबानी से आगे थे और विश्व के छठे सबसे अमीर व्यक्ति थे। लेकिन अनिल अंबानी आगे बढ़ने के चक्कर में बहुत सारे लोन ले लिये थे और इधर बिजनस भी चल नहीं रहा था। आखिरकार लोन चुकाने के लिए अपनी कंपनी के संपत्ति को बेचना स्टार्ट किया। लेकिन कर्ज इतना ज्यादा था कि बचने के बाद भी नहीं चुका पा रहे थे। इसलिए उन्होंने अपने कंपनी को दिवालिया घोशित कर दी। और कहां मेरा नेटवर्क जीरो है? लेकिन आज भी उनके पास बहुत पैसे हैं। साल 2006 में अनिल अम्बानी की नेट वर्थ 45,000 करोड थी। उसके बाद संपत्ति घटने लगी और जीरो पर आ गई। लेकिन इसके बावजूद वह Reliance Capital, Reliance Communications, Reliance Entertainment और Reliance Power के मालिक हैं। भले ही यह कंपनी भारी घाटे में हैं लेकिन वह सेक्रेटली कंपनी को खड़ा करने लिए काम कर रहे हैं। बात करें इस वक्त की संपत्ति के बारे में तो उनके पास मुंबई में 5,000 करोड का आलिशान घर है। इसके अलावा उनके पास कई सारे Real State Property दुनिया भर में मौजूद है। उनके पास Luxurious कारों का कलेक्शन भी मौजूद है। इसमें Ondi BMW Lamborghini और Rolls-Royce जैसी तमाम खूबसूरत और महंगी गाडियां शामिल है। इस वक्त अने लंबानी की नेटवर्क 350 करोड की है। अब आप सोच रहे होंगे कि उन्होंने तो 0 net worth allowance किया था लेकिन यह पैसे कैसे आए। तो अने लंबानी की कई प्रॉपर्टी उनकी wife के नाम से थी जो इस वक्त उनके पास है। और कुछ secret प्रॉपर्टी भी हैं जो बहुत कम लोग जानते हैं। आप किस इस पर क्या राय है? कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें।